हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। मैं आपके साथ शेयर करती हूँ नेचुरल रेमेडीज़ जो आपको बिना नुकसान पहुँचाए सिर्फ फ़ायदे पहुँचाती हैं। वेल, आज मैं फिर से आपके साथ एक grey hair की नेचुरल रेमेडी लेकर के आई हूँ। ये एक ऐसी रेमेडी है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ें, वो भी नेचुरल, इस्तेमाल करनी है। ठीक है, कोई भी आपको यहाँ पे ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है जो कि नेचुरल ना हो। सारी की सारी नेचुरल है और सिर्फ तीन चीज़ें हैं। और उन तीन चीज़ों में एक जो चीज़ है वो आपको बहुत पसंद है, दूसरी जो है वो आप लगाना पसंद नहीं करते हैं और तीसरी आप पसंद ही नहीं करते। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, तो कॉम्प्लिकेटेड को हम जो है उसको दूर करते हैं और बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ कि इस कॉम्प्लिकेटेड वाली रेमेडी को हमें कैसे प्रिपेयर करना है और कैसे इसे अप्लाई करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे वो पाउडर जो आपको नहीं पसंद, यानी कि indigopowder. Indigopowder एक नेचुरल डाई है और जैसे ही डाई का नाम आता है लोग सोचते हैं कि ये डाई है तो हमारे बालों के लिए अच्छी नहीं है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आयुर्वेदा में indigo को नेचुरल डाई कहा जाता है जो कि प्राकृतिक है, जो कि प्राकृतिक है। ये किसी मार्केट से बनती नहीं है, इसे रेडी नहीं किया जाता, इसे प्रकृति द्वारा तैयार किया जाता है। तो ये indigo जो है वो नेचुरल है, आप बिल्कुल इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। बस इसका जो इस्तेमाल करने का तरीका है वो थोड़ा अलग है, इसका जो ड्यूरेशन टाइम है वो थोड़ा लेंदी है, इसलिए भी लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं कि बहुत टाइम वेस्ट होता है, इसको लगा के रखना पड़ता है, कभी हमें लगाने का तरीका नहीं पता होता है, जिस वजह से ये हमें नुकसान पहुंचाती है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, नुकसान नहीं पहुंचाती है। आपको इसे अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग लेना है और indigo को हमेशा अपने बालों में इस्तेमाल करें, ना कि स्कैल्प में इस्तेमाल करें। इसे जड़ में इस्तेमाल नहीं करना होता है, सिर्फ स्कैल्प में इस्तेमाल करना होता है। तो ढाई चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे indigopowder ले लिया जो कि नेचुरल है, आयुर्वेद में भी इसे नेचुरल कहा गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे लेना है नेक्स्ट वो जो आपको लगाना पसंद नहीं है अपने बालों में। तो क्या है वो चीज़ जो आपको अपने बालों में लगाना पसंद नहीं है? वो है यहाँ पे नींबू। नींबू का रस आपको बालों में लगाना नहीं पसंद है। क्यों? क्योंकि नींबू में सिट्रिक एसिड होता है। तो ये सिट्रिक एसिड क्या काम करता है आपके बालों में, ये भी सुन लीजिए। ये सिट्रिक एसिड आपके बालों से डैंड्रफ को दूर करता है। ये सिट्रिक एसिड आपके बालों से ईची स्कैल्प है, खुजली हो रही है, बदबू आ रही है, स्मेल आ रही है, पपड़ी जम गई है, बहुत ज़्यादा पसीना हो रहे हैं, तो उसको दूर करता है। इसके अलावा इसमें विटामिन सी होता है जो कि आपके सफ़ेद बालों को भी काला करता है। तो यहाँ पे मैंने कम से कम पाँच चम्मच के करीब नींबू का रस लिया है और ये पूरा नींबू का रस आपको इस indigopowder में ऐड कर देना है। इसके बाद इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है। सबसे पहले आपको यहाँ मिक्स कर लेना है।
तो indigopowder की बात करूं तो indigopowder के बारे में मैं आपको एक और जानकारी दे दूं कि indigopowder से ही नील पाउडर बनाया जाता है। नील पाउडर आप जानते होंगे, नील आप लिक्विड इस्तेमाल करते होंगे, वो जो उजाला का ऐड आता है आप इस्तेमाल कर, आ, करते होंगे उसको, या रॉबिन का ऐड देखा होगा जो आ, कपड़े को बहुत चमका देता है, शाइन कर देता है, तो वो कहाँ से बनता है? वो इसी पाउडर से ही बनता है, यानी इस indigopowder से ही नील पाउडर बनाया जाता है। इसके अलावा और बहुत तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं indigopowder को। इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है नींबू के रस के साथ, और उसके बाद थर्ड नंबर पे वो चीज़ आपको ऐड करनी है जो आपको बहुत पसंद है, जिसे आप सादा भी इस्तेमाल कर लेते हैं, किसी के साथ भी इस्तेमाल कर लेते हैं और उसे खाना भी आप बहुत पसंद करते हैं। तो कौन सी चीज़ है जिसे आप खाना भी पसंद करते हैं, लगाना भी पसंद करते हैं, चाहे बालों में लगाना हो चाहे स्किन में लगाना हो, उसे आप बेझिझक, बिना डरे, बिना झिझके फटाफट इस्तेमाल कर लेते हैं। तो वो है यहाँ पे दही। बिल्कुल सही सुने आप लोग, दही इस्तेमाल करना है। चाहे तो मार्केट की ले लीजिए या घर में आपने दही जमा रखी है, वो तो अति उत्तम है, उसको ही इस्तेमाल कर लीजिए। तो दही को आपको थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी में डालना है। दही में आपको भरपूर मात्रा में विटामिन्स मिलता है, दही में आपको प्रोटीन मिलता है, पोषण तत्व की कोई कमी नहीं है दही में। दही में विटामिन ई का स्रोत अच्छा है, विटामिन ए का स्रोत अच्छा है, विटामिन के का स्रोत अच्छा है, जो कि बालों में मेलानिन का प्रोडक्शन करना हो या पिगमेंट को बूस्ट करना हो या आपके बालों में चमक लाना हो या आपके बालों को हेल्दी करना हो, आपके बालों की लंबाई बढ़ानी हो, आपके बालों को काला करना हो, सब चीज़ के लिए दही अति उत्तम माना जाता है। तो आपको दही इसमें मिक्स करना है और अच्छे से चला लेना है, या ऐड करके इसे अच्छे से चलाना है और ये पेस्ट थोड़ा थिक हो जाता है, ठीक है। तो आपको दही एक उस आ, समान मात्रा में ऐड कीजिए ताकि आपका जो पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा थिक ना हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा तो बालों में सही से अप्लाई नहीं हो पाएगा। तो अभी आप देख रहे हैं इसका कलर कितना बढ़िया हो गया है, ग्रीन कलर का। तो indigo अपना कलर धीरे-धीरे चेंज करती है। आपको स्टार्टिंग में ऐसा बढ़िया सा पैरेट ग्रीन दिख रहा है, थोड़ी देर इसे छोड़ेंगे तो ये थोड़ा काही कलर में होगा और थोड़ी देर और छोड़ देंगे तो ये काला हो जाएगा। आपको इतना वेट नहीं करना है, इसे आपको फटाफट अपने बालों में अप्लाई करना है। जब आप बालों में अप्लाई कर लेंगी उसके तीन मिनट बाद देखिएगा आपके बाल काले नज़र आएंगे, यानी कि ये पूरा अपना कलर चेंज कर लेगी। तो यहाँ पे दही को थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं ताकि इसका जो पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा थिक ना हो जाए, और इसे अगेन से मिक्स कर लेंगे। आपको इसे रखना नहीं है, आप इसे अपने बालों में अप्लाई कीजिए और आप इसे दस दिन में एक बार इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। इसे हफ्ते में एक बार करने की ज़रूरत नहीं है, दस दिन में एक बार इस्तेमाल कीजिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हैं तो आप इसका जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा जल्दी जल्दी कीजिए, यानी कि हर दस दिन में आप इसे इस्तेमाल कीजिए या हफ्ते में दो बार भी इस्तेमाल कर सकती हैं, इस तरीके से भी कर सकती हैं। और जैसे जैसे ये अपने आपके बालों में अपना कलर को छोड़ती जाएगी वैसे वैसे इसका जो टाइम है वो कम करते जाइए। यानी कि आप महीने में दो बार कर लीजिए, फिर महीने में एक बार कर लीजिए, इस तरीके से आपको करना है। इसे आपको अपने बालों में लगाना है। देखिए पहले ही मैं बता दे रही हूँ, जैसे अगर आप आज शुक्रवार है, आपने आज इसे लगाया है तो आप संडे को इसे वॉश करेंगी, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है। इसे पूरा दो दिन आपको अपने बालों में स्टे करने के लिए देना है। indigo का प्रोसेस यही है, अगर आप उससे फुल इसका जो रिज़ल्ट है पाना चाहती हैं, फुल बेनिफिट इसका पाना चाहती हैं, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने बालों में स्टे करने दीजिए, क्योंकि ये धीरे धीरे प्रोसेस करके कलर को बालों में छोड़ती है। तो आप लगाइए इसे, सिर्फ और सिर्फ 45 मिनट तक आपको इसे अपने बालों में रखना है, इससे ज़्यादा नहीं, चाहे आपके बाल कितने ही ज़्यादा सफ़ेद हो, सिर्फ 45 मिनट तक इसे अपने बालों में रखिए। उसके बाद वॉश कर लीजिए, इवनिंग में ऑयलिंग कीजिए, छोड़ दीजिए, नेक्स्ट डे भी छोड़ दीजिए, फिर थर्ड डे जो आता है, संडे आता है, उस दिन उसको वॉश कर लीजिए। तो इस तरीके से आपको indigo का ये प्रोसेस करना है। थोड़ा सा लेंदी होता है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, थोड़ा टाइम आपका ज़्यादा लगता है, लेकिन रिजल्ट बहुत अच्छा देता है और बहुत ही Natural देता है, ठीक है। तो आपको इसे ऐसे ही रेडी करना है और जिस तरीके से बताया गया है वैसे ही इस्तेमाल कीजिए। और दूसरी एक ख़ास चीज़ बता दूं कि indigo को जब भी आपको पैक बनाना हो तो इसे किसी भी बर्तन में आप बना सकती हैं। इसके लिए लोहे की कढ़ाई ज़रूरी नहीं है कि आप इसे लोहे की कढ़ाई में बनाएं, ज़रूरी ऐसा कुछ भी नहीं है, आप इसे किसी भी बर्तन में बना सकती हैं। तो आशा करती हूँ आज की ये रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रही। रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।